नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सीमेंट सेक्टर के एक दिग्गज स्टॉक जिसका नाम है दोस्तों Ambuja Cement लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, Ambuja Cement में एक बहुत बड़ा निवेश होने वाला है और यही मौका है इस गिरावट में इस शेयर को जो है एक्युमुलेट करने का। लेकिन आप बोलेंगे कि सर Ambuja Cement लिमिटेड में तो फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में तकरीबन छः परसेंट की भयंकर गिरावट देखने को मिली, क्या ये गिरावट और भी हो सकती है? तो जी हाँ, हो सकती है, क्योंकि स्टॉक मार्केट है, स्टॉक मार्केट को कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। लेकिन मेन वजह क्या होता है वो जानना जरूरी है। क्या कंपनी का बिजनेस खत्म हो गया, क्या कंपनी में कोई फ्रॉड हुआ? आखिर ये स्टॉक जो है शुक्रवार को तकरीबन छः परसेंट के करीब में गिरा, तो क्यों गिरा, इसका रीज़न जानना सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो आपको बता दें कि Ambuja Cement के शेयर्स में जो छः परसेंट की फॉल आपको फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिली, उसके उसका मेन कारण इसका quarter 3 का रिजल्ट, यानी दिसंबर क्वार्टर में जो Ambuja Cement लिमिटेड ने अपना quarter 3 का रिजल्ट पेश किया है, उसमें इसके प्रॉफिट में तकरीबन 55.48% का जो है कंसोलिडेट नेट प्रॉफिट डाउन मिला है। यानी पिछले साल के तुलना में इस साल देखें तो इसके प्रॉफिट में जो है थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली है। कंपनी लॉस में नहीं है, लेकिन कंपनी का प्रॉफिट जो है थोड़ा सा कम हुआ है, जिसके कारण जो है Ambuja Cement के शेयर में आपको गिरावट देखने को मिली। तो ऐसा नहीं है दोस्तों कि लोग बोलते हैं कि मेरे पास सोना है, हीरा है, बिटकॉइन है, क्या उनमें गिरावट नहीं होती है? अगर आपके पास सोना है तो सोने में भी गिरावट होगी। तो Ambuja Cement लिमिटेड एक दिग्गज कंपनी है सीमेंट सेक्टर की, ठीक है, तो इसमें भी गिरावट हुई, लेकिन आप इसके अन्य फंडामेंटल्स को चेक करेंगे तो आप चौंक जाएंगे कि किस प्रकार की कंपनी है। तो बने रहिए Jk EduTech के साथ और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज का वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। Ambuja Cement लिमिटेड के चार्ट पैटर्न को आप देखेंगे और ऑल टाइम चार्ट के रीड ऑल टाइम चार्ट के इसको रीड करेंगे तो आप पाएंगे कि बीच बीच में इसकी इसमें गिरावट भी हुई है, प्रॉफिट बुकिंग भी हुई है, लेकिन क्या स्टॉक वहाँ से बिल्कुल नीचे गया? नहीं, वहाँ से लगातार जो है ये ऊपर की तरफ ही मूव हुआ है। तो जब जब गिरावट हो आप इसमें डिप में बाइंग करके चल सकते हैं। लेकिन आज की जो लेटेस्ट अपडेट है कि Ambuja Cement जो है प्लान कर रहा है पैंतीस सौ करोड़ रुपए का एक्सपेंशन का, यानी Ambuja Cement लिमिटेड जो है पैंतीस सौ करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेगा। क्या ये जो पैसा इन्वेस्ट होगा ये किस काम के लिए इन्वेस्ट होगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर देखिएगा। तो Ambuja Cement लिमिटेड जो है ये तीन हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का जो है इन्वेस्टमेंट करने वाला है। इसका मेन मकसद यहाँ पर है कि तकरीबन अराउंड सेवन मीट्रिक अक्रॉस, मतलब सात मीट्रिक टन के करीब में जो है यहाँ पर उत्पादक क्षमता बढ़ाने की प्लानिंग चल रही है, जिसके लिए यहाँ पर वेस्ट बंगाल में फर्राका और बाहर यानी बिहार में भी जो है ये दो प्लांट लगाने की तैयारी चल रही है। यानी तीन हज़ार पाँच सौ करोड़ का निवेश जो है इसीलिए किया जा रहा है ताकि सीमेंट के प्रोडक्शन को और बढ़ाया जाए। इसके अलावा कंपनी जो है पहले से स्थापित प्लांट भाटपार जो छत्तीसगढ़ में है उसमें भी तकरीबन 3.2 मिलियन टन को जो है बढ़ाने की कोशिश कर रही है। तो कंपनी का फ्यूचर प्लान काफ़ी अच्छा है, इसका मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है और ये लार्ज कैप की कंपनी है दोस्तों। छः हज़ार सड़सठ हज़ार एक सौ चौरासी करोड़ की कंपनी है। अभी इसका करंट प्राइस तीन सौ अड़तीस रुपये चल रहा है। बावन वीक का इसने हाई बनाया था चार सौ तैंतालीस रुपये और बावन वीक का इसका लो प्राइस है दो सौ इकसठ रुपये। स्टॉक पी तेईस रुपये साठ पैसे है। कंपनी की फेस वैल्यू दो रुपये है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो eleven point eight zero percent के करीब में है। डिविडेंड यील्ड जो है कंपनी बहुत ही बढ़िया डिविडेंड प्रोवाइड करती है और 5.32 परसेंट जो है कंपनी पे आउट करती है, डिविडेंड देती है। और आर ओ सी देखें तो twenty one twelve point three zero percent का है। यानी कंपनी की प्रोफाइल, कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा पिछले 10 सालों के ट्रैक रिकॉर्ड को आप चेक करेंगे तो आप पाएंगे कि पिछले 10 सालों से सत्तर दशमलव दस परसेंट के हेल्दी डिविडेंड के साथ जो है ये कंपनी अपने निवेशकों को डिविडेंड प्रोवाइड करती है और company almost debt free company है, यानी कर कंपनी के पास कर्ज नाम की कोई चीज़ नहीं है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट पर चेक करेंगे तो आप पाएंगे कि थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली है Ambuja Cement लिमिटेड में, लेकिन वहीं ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर देखेंगे तो दिसंबर 2019 तक देखें तो 27,104 करोड़ का सेल, दिसंबर 2020 तक देखें तो 24,516 करोड़ का सेल्स और इस साल दिसंबर 2021 तक चेक करें तो 28,965 करोड़ का सेल्स जो है Ambuja Cement लिमिटेड ने जनरेट करके दिया है। यानी प्रॉफिट में साल दर साल जो है बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। वहीं आप प्रॉफिट में देखेंगे तो नेट प्रॉफिट पहले दो हज़ार पंचानवे करोड़ था 2019 में, फिर 2020 में हो गया है 2365 करोड़ और अभी 2021 तक देखें तो 2780 करोड़ रुपए जो है इस कंपनी ने नेट प्रॉफिट दर्ज किया है। यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर, जैसे कि मान लीजिए कि किसी क्वार्टर में रिजल्ट थोड़े बहुत ऊपर नीचे होते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी खत्म हो गई, कंपनी बर्बाद हो गई, तुरंत बेच के निकल जाओ। कंपनी के पास रिजर्व प्राइस देखें तो पहले तेईस हज़ार छः सौ इक्यासी करोड़, फिर बाईस हज़ार तीन सौ साठ करोड़ और अभी दिसंबर क्वार्टर तक चौबीस हज़ार नौ सौ सत्तावन करोड़ रुपए जो है कंपनी के पास कैश में पड़े हुए हैं। यानी कंपनी के पास सरप्लस मनी है, जो कि कर्ज चार सौ तिहत्तर करोड़ है, जो शॉर्ट टर्म का कर्ज है, कंपनी कभी भी पे आउट करके इस कर्ज को ख़त्म कर सकती है। तो Ambuja Cement लिमिटेड जो है A C C cement limited, UltraTech cement limited, Shree cement, इनको जो है टक्कर देने वाली ये कंपनी है। तो Ambuja Cement कोई ख़राब कंपनी नहीं है। ऐसा नहीं है कि एक आ, सीमेंट की कंपनी अच्छी है तो ये अपना बिजनेस बंद हो जाएगा, ऐसा नहीं है। क्योंकि IT sector में बहुत सारे स्टॉक्स हैं, तो क्या इन्फोसिस टीसीएस नंबर वन है तो क्या इन्फोसिस बेकार हो गया? ऐसा बिल्कुल नहीं। एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखेंगे तो आप पाएंगे कि पिछले चार सालों से 63.21% के करीब में इसके प्रमोटर्स की होल्डिंग है। एफआईआई यानी कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास 14.69% के करीब में शेयर होल्डिंग पैटर्न है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने अपना शेयर स्टेक यहाँ पर बढ़ाया है और तेरह दशमलव पैंतीस से उन्होंने पंद्रह दशमलव जीरो नौ परसेंट कर दिया है। गवर्नमेंट के पास zero point two four percent का स्टेक्स है और पब्लिक के पास तकरीबन जो है six point seven four percent के करीब में होल्ड करके पब्लिक ने रखा है। यानी फंडामेंटल रूप से देखें तो कंपनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आ रही है और कंपनी का बिजनेस जिस सेक्टर में है, जिस सेक्टर में कंपनी बिलोंग करती है और जिस प्रकार के प्रोडक्शन को मैन्युफैक्चर करती है, तो आने वाले टाइम में आप एनालिसिस करेंगे तो पाएंगे कि सीमेंट की डिमांड पहले भी थी और आज भी है और आने वाले टाइम में भी रहेगी, क्योंकि जितने भी बिल्डिंग्स, जितने भी मकान, जितने भी भवन बनेंगे उसमें सीमेंट की आवश्यकता पड़ेगी। तो यदि आप एक अच्छा और सेफ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो Ambuja Cement में थोड़ी बहुत क्वांटिटी अपने रिस्क कैपिटलाइजेशन के हिसाब से निवेश करके चल सकते हैं। तो आज का ये पांचवा वीडियो दोस्तों यहीं पर समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों काफ़ी हार्ड वर्क करना पड़ रहा है और आप लोगों से एक यही उम्मीद है कि आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे और हम आप लोगों के लिए नए नए स्टॉक मार्केट से रिलेटेड वीडियो लाते रहें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फर्स्ट टाइम इस चैनल पर विजिट किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए और इतना सारा प्यार देने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। गुड नाइट, शुभ रात्रि।